Star Trek Strange New World season one episode two. इससे पहले के सभी एपिसोड के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो पहले उन्हें जाकर देखिए। एपिसोड शुरू होता है और हम देखते हैं कि पाइक अपने मेन क्रू मेंबर्स को डिनर पार्टी के लिए बुलाता है। यहाँ पर पाइक उहुरा से अपने बारे में बताने के लिए बोलता है तो हमें पता चलता है कि उहुरा को थर्टी सेवन लैंग्वेज आती हैं और उसे एलियन लैंग्वेजेस को सीखने का बहुत शौक है। मगर क्योंकि एक स्पेसशिप के क्रैश में उसके मॉम डैड और उसके भाई की मौत हो गई थी और इसी वजह से वो बहुत ज्यादा टूट गई थी, जिसके कारण वो कॉलेज नहीं जा पाई थी और लैंग्वेजेस सीखने के लिए। और फिर उसके बाद वो अपनी दादी के साथ रहने लगी थी। उहुरा की दादी अपनी जवानी के दिनों में स्टारफ्लीट ऑफिसर थी और इसी वजह से वो उहुरा को आए दिन अपने स्पेस के कारनामों के बारे में और अपनी स्पेस यात्राओं के बारे में बताती रहती थी और वहीं से उहुरा को स्टारफ्लीट ज्वाइन करने का आइडिया आया था। असल में उहुरा ने स्टारफ्लीट सिर्फ इसलिए ज्वाइन किया था ताकि वो अपनी लाइफ के दर्द से भाग सके। इसके अलावा उसे स्टारफ्लीट में रहने का कोई शौक नहीं था। इनफैक्ट उहुरा को तो कंफर्म था कि वो आने वाले दस सालों के अंदर स्टारफ्लीट के अंदर होगी भी नहीं। अब इसके बाद हम देखते हैं कि पार्टी में ही उहुरा अपने गाँव के लोकल गाने को गुनगुनाने लगती है। वो अपने गांव के इस लोकल गाने को अक्सर गुनगुनाती रहती थी, ये उसकी हैबिट में था। अब इसके बाद हम देखते हैं कि पार्टी खत्म होने के बाद स्पॉक उहुरा से बोलता है कि अगर स्टारफ्लीट तुम्हारा सपना नहीं है तो प्लीज इसे बाकी लोगों के लिए छोड़ दो, क्योंकि स्टारफ्लीट कई लोगों की पूरी जिंदगी का सपना होता है। तो अगर तुम यहाँ पर नहीं रहना चाहती तो इस जगह को किसी और के लिए खाली कर दो। अब इसके बाद हम देखते हैं कि इनका शिप परसेफनी थ्री नाम के प्लेनेट के पास पहुंच जाता है और अब जैसे ही ये यहाँ पर पहुंचते हैं तो इन्हें दिखाई देता है कि एक बहुत बड़ा कॉमेट परसेफनी थ्री की तरफ ही बढ़ रहा है और वो बहुत जल्दी परसेफनी थ्री से टकरा जाएगा और ये टक्कर इतनी बड़ी होगी कि पूरा का पूरा प्लेनेट खत्म हो जाएगा, साथ ही खत्म हो जाएगी परसेफनी थ्री पर रहने वाली सिविलाइजेशन भी। इस सिविलाइजेशन को डेनेब कहते थे और ये सिविलाइजेशन बिल्कुल भी डेवलप नहीं थी। अब हम देखते हैं कि डेनेब सिविलाइजेशन को बचाने के लिए पाइक कॉमेट पर हमला करवाता है, लेकिन उस कॉमेट पर उसे प्रोटेक्ट करने के लिए एक शील्ड होती है, तो इसलिए हमला होने पर वो शील्ड कॉमेट को बचा लेती है। और अब कॉमेट पर शील्ड देखकर पाइक समझ जाता है कि कॉमेट पर जरूर कोई ना कोई रहता है जो उस कॉमेट को प्रोटेक्ट कर रहा है। अब इसके बाद कॉमेट को परसेफनी थ्री से टकराने से रोकने के लिए स्पॉक, लान, कर्क और उहुरा कॉमेट पर जाते हैं। उहुरा का ये पहला मिशन था और उसे इस मिशन पर इसलिए लाया गया था ताकि वो कॉमेट पर रहने वाली अनजान एलियन सिविलाइजेशन की भाषा को समझने में मदद कर सके। अब जैसे ही ये चारों कॉमेट पर पहुंचते हैं वैसे ही इन्हें एक गुफा दिखाई देती है, जिस गुफा के बीचों बीच एक बड़ा सा अंडे जैसा शेप का कोई स्टोन रखा हुआ था और वो स्टोन उस गुफा से जुड़ा हुआ था। अब हम देखते हैं कि इस अंडे जैसी चीज के ऊपर साउंड वेव जैसे निशान बने हुए थे, यानी कि उस अंडे जैसी चीज के ऊपर कोई ना कोई मैसेज लिखा हुआ था। अब उस अंडे का क्या करना है ये जानने के लिए कर्क उसके पास जाता है और उसे छूने की जैसे ही कोशिश करता है वैसे ही वो अंडा कर्क को एनर्जी से झटका देकर दूर फेंक देता है और अब जैसे ही कर्क दूर जाके गिरता है वैसे ही उसकी सांसें रुक जाती हैं। और अब कर्क को फिर से जिंदा करने के लिए स्पॉक फौरन उसे झटके देने लगता है, जिसकी वजह से कर्क जिंदा हो जाता है, मगर उसकी कंडीशन खराब थी। और अब प्रॉब्लम ये भी थी कि इन चारों का शिप से कॉन्टेक्ट भी टूट गया था और साथ ही ये लोग टेलीपोर्ट भी नहीं हो पा रहे थे। और अब इन्हें ये समझ आ गया था कि अगर इन्हें यहाँ से निकलना है तो इन्हें अंडे को ओपन करना ही होगा। और अब ये चारों मिलकर अंडे को कैसे ओपन करा जाए इसके लिए नए नए आइडिया सोचने लगते हैं। और अब हम देखते हैं कि जब उहुरा भी सोच रही होती है कि किस तरीके से इस अंडे को ओपन करा जाए तो वो सोचते सोचते अपने गांव वाले सॉन्ग को फिर से गुनगुनाने लगती है। और अब स्पॉक ये चीज नोटिस करता है कि अंडा उहुरा के गुनगुनाने को सुनकर उसे रिस्पॉन्स करते हुए गुफा की दीवारों के रंग बदल रहा है और साथ ही अपने अंदर से आवाज भी निकाल रहा है।
अब जैसे ही इन्हें बात समझ आती है कि अंडा सॉन्ग से रिस्पॉन्स कर रहा है तो वैसे ही ये लोग अंडे से गाने के ज़रिए बात करते हुए उसे ओपन कर लेते हैं। अब एक तरफ़ से ये सब हो रहा था, वहीं दूसरी तरफ़ स्पेस में उस अंडे और कॉमेट को प्रोटेक्ट करने के लिए शेपर्ड नाम की एक एलियन प्रजाति का शिप कॉमेट और पाइक के शिप के बीच आ जाता है और फिर उसके बाद पहले तो शेपर्ड का शिप पाइक के शिप पर छोटा सा हमला करता है और फिर उसके बाद शेपर्ड के शिप का कैप्टन पाइक से कॉन्टेक्ट करते हुए उन्हें बोलता है कि तुम लोग कॉमेट से दूर रहो क्योंकि वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा पवित्र है और उसे कॉमेट बुलाना बंद करो। वो कॉमेट नहीं, वो महानीत हैं। अब क्योंकि शेपर्ड का शिप पाइक के शिप से बहुत ज़्यादा ताकतवर और हाईटेक था तो इसीलिए पाइक शेपर्ड से सीधे पंगे ना लेते हुए उसे समझाने की कोशिश करता है और बोलता है कि अगर हमने महानीत की डायरेक्शन नहीं बदली तो महानीत प्लेनेट से जाकर टकरा जाएँगे और फिर उसके बाद प्लेनेट के साथ साथ महानीत भी खत्म हो जाएँगे। तो अगर तुम ये चाहते हो कि तुम्हारे महानीत बचे रहें तो या तो तुम महानीत की डायरेक्शन बदल दो या फिर हमें महानीत की डायरेक्शन बदलने दो, वरना प्लेनेट के साथ साथ तुम्हारे महानीत भी खत्म हो जाएँगे। अब हम देखते हैं कि पाइक की बात सुनने के बाद शेपर्ड का लीडर पाइक को बोलता है कि अगर महानीत खुद अपने आप को खत्म करना चाहते हैं तो हम ऐसा होने देंगे, हम उन्हें नहीं रोकेंगे, क्योंकि महानीत जो भी करते हैं वो अच्छे के लिए करते हैं। अब इसके बाद हम गुफा में देखते हैं कि उहुरा किसी तरीके से महानीत से बात करके उन्हें बोलती है कि वो अपने शील्ड को हटा लें ताकि वो लोग वापस से अपने शिप पर जा सकें। अब हम देखते हैं कि महानीत उहुरा की बात मान लेते हैं और उन्हें वहाँ से जाने देते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं कि ये चारों वापस शिप पर पहुँच जाते हैं और अब जैसे ही ये लोग शिप पर पहुँचते हैं, वैसे ही कर्क को मेडिकल रूम में ले जाया जाता है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि स्पॉक कॉमेट की डायरेक्शन बदलने के लिए एक छोटे से शिप में बैठकर उस कॉमेट के पास जाता है और फिर उसके बाद अपने शिप की शील्ड को गर्म करके उस कॉमेट के ऊपर जो आइस जमी हुई थी, उस आइस को पिघलाने लगता है और स्पॉक ऐसा इसलिए कर रहा था ताकि कॉमेट के एक साइड का वज़न हल्का हो सके, जिसकी वजह से कॉमेट की डायरेक्शन अपने आप बदल जाए। और अब हम देखते हैं कि होता भी ठीक यही है। कॉमेट प्लेनेट से टकराए बिना ही आगे बढ़ जाता है। वहीं दूसरी तरफ़ जो आइस का टुकड़ा कॉमेट से अलग हुआ था, वो परसेफनी थ्री के ऑर्बिट में चला जाता है। और अब जैसे ही वो आइस का हिस्सा परसेफनी थ्री के ऑर्बिट में जाता है, वैसे ही वहाँ पर बारिश होने लग जाती है। और यह आइस का हिस्सा इतना ज़्यादा बड़ा था कि इसकी वजह से बंजर प्लेनेट आने वाले समय में हरा भरा होने वाला था। यानी कि यहाँ पर जीवन चलाने के लिए जो जो चीज़ों की रिक्वायरमेंट थी, वो अब पूरी होने वाली थी। अब इसके बाद हम देखते हैं कि शेपर्ड पाइक से कॉन्टेक्ट करके उसे बोलते हैं कि देखा हमारे महानीत कितने ज़्यादा महान हैं। उन्होंने इस बंजर प्लेनेट के लोगों को जीवन दे दिया। तो आगे से किसी की भी आस्था का मज़ाक उड़ाने से पहले कई बार सोच लेना, हमें आपसे कोई नफरत नहीं है और ना ही हमारी आपसे कोई दुश्मनी है। और हो सकता है कि शायद फ्यूचर में आप और हम अच्छे दोस्त बन जाएँ। एक्चुअली शेपर्ड्स को लग रहा था कि जो आइस का हिस्सा टूटकर परसेफनी थ्री पर गिरा है, वो गिरा नहीं है, उसे एक्चुअली महानीत ने तोड़कर फेंका है ताकि परसेफनी थ्री पर जीवन अच्छे से चल सके। अब इसके बाद जब सब कुछ ठीक हो जाता है तो हम देखते हैं कि उहुरा जिस साउंड को महानीत के पास से रिकॉर्ड करके लेकर आई थी, वो साउंड को डिकोड कर लेती है। और अब डिकोड होने के बाद पाइक और उसके क्रू को ये बात पता चलती है कि महानीत अपने साउंड में ये बताने की कोशिश कर रहा था कि वो परसेफनी थ्री से नहीं टकराएगा, वो बस इस प्लेनेट पर पानी देने आया है ताकि यहाँ के लोगों की ज़िंदगी सुधर सके और परसेफनी एक हरा भरा प्लेनेट हो सके। और अब इन्हें यहाँ पर सच में यकीन हो जाता है कि महानीत फ्यूचर देख सकता है और उसे पता था कि स्पॉक क्या करने वाला है और इसी कारण वो पहले से ही बोल रहा था कि वो इस प्लेनेट को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और अब हमें यहाँ पर ये बात क्लियर हो जाती है कि जैसा शेपर्ड कह रहे थे ठीक वैसा ही था, यानी कि महानीत सच में कोई दिव्य शक्ति थी। और अब यहीं पर यह एपिसोड खत्म हो जाता है।